हाँ जी, तो चटपटी न्यूज़ लेकर हाजिर हूँ मैं। तो मैं इस चैनल पर यूट्यूब की और वैसे भी इधर उधर की जो भी मुझे न्यूज़ मिले ना, मैं उठा उठा के सब चेप देती हूँ। तो अभी जो न्यूज़ आ रही है वो मेरी पहली, इससे पहली वीडियो यानी कि कल की वीडियो के रिलेटेड ही है। तो कुछ अपडेट देना था आपको, बहुत ज़्यादा ज़रूरी और चटपटा भी है। अब मैं ये कहूँगी कि लोग ज़्यादा सीरियस ना ले यूट्यूब पे लोगों के झगड़े को, ब्लॉगर्स के झगड़े को, इन चीज़ों को ज़्यादा सीरियस ना ले। इन चीज़ों से अगर आपको सीखने को मिलता है तो यही सीखे कि भाई अगर लड़ाई झगड़ा भी हो रहा हो तो थोड़ा अपना ईगो को अलग रख के सोल्यूशन निकालना चाहिए। या फिर या फिर अगर आपको सीखना है तो ये सोचो कि भाई सीखो कि भाई वो लोग जो इनकी लाइफ में सिचुएशन आई है उस चीज़ से कैसे बाहर निकल रहे हैं, किस तरीके से डील कर रहे हैं, और आप इस जगह पर हो तो किस तरीके से डील करो। तो ये सब चीज़ें सोचने वाली होती है, ये सब चीज़ें सीखने वाली होती है। ज़्यादा किसी की वीडियोज़ देख के डिप्रेस होने की या फिर डिप्रेशन में जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि ज़रूरी नहीं होता कि जो दिखाया जाए वो इतना ज़्यादा हवा होता है या इतना ज़्यादा होता है कि जिस पे इतना बड़ा इशू बना लिया जाए। हाँ जी, तो अभी मैं बात करने जा रही हूँ प्रीति और अंकुश के बारे में। तो प्रीति ने एक स्टेटमेंट दिया था जिसमें जिक्र आया था उनके पूर्व जो फियांसे है उनसे रिलेटेड। तो उनका जो स्टेटमेंट है उनके फियांसे का, वो ओल्ड फियांसे का जिनकी अब शादी हो चुकी है, उनका और उनकी वाइफ का भी स्टेटमेंट आ चुका है। उन्होंने हाल ही फिलहाल में एक वीडियो बनाई है जिसमें उन्होंने कहा है कि मेरे ऊपर काफ़ी ज़्यादा ब्लेम लगाए गए कि मैं जो प्रीति है उनके हस्बैंड से मिला हुआ हूँ, उनकी बहन से बात करता हूँ, ये सब चीज़ें जो है वो झूठी हैं और भी बहुत सारे जो ब्लेम है प्रीति द्वारा उन पर लगाए गए थे, लेकिन उन सबको ही उन्होंने झूठ बो, बोल दिया कि भाई ये सब चीज़ें ना वो झूठ बोल रही है, मुझे इतना टाइम ही नहीं है कि मैं किसी से बात करूँ या कुछ भी करूँ। जिस वक्त इनकी जो एंगेजमेंट है वो टूटी थी उस वक्त भी प्रीति ने इनके बारे में बहुत कुछ नेगेटिव बोला था और अब भी वो नहीं रुक रही है। तो फिर ऐसा कैसे हो सकता है कि मतलब सभी इंसान गलत हो और प्रीति बिल्कुल सही हो? आप इस चीज़ को ज़रा सोच सकते हैं ना। या तो देखो किसी की किस्मत ही इतनी बेकार है कि हर चीज़ में उसको दुख मिल रहा है, या फिर कहीं ना कहीं इंसान कुछ ऐसी गलती कर रहा है जो उसको हर जगह से प्रॉब्लम हो रही है। तो ये भी चीज़ें सोचने की होती है कि आखिर एक इंसान हंड्रेड परसेंट सही नहीं हो सकता, उसी तरीके से एक इंसान हंड्रेड परसेंट गलत नहीं हो सकता। तो प्रीति ने जो क्लेम किया है वो यही किया है कि भाई मेरा जो ओल्ड फियांसे है वो इनसे मिला हुआ है और वो इनको सब इन्फॉर्मेशन दे रहा है और ये सब इन सब की मिली भगत है, सब मिलकर मेरा बेवकूफ़ बना रहे हैं। इस तरीके की जो मतलब उनका कंक्लूजन है कि भाई मैं सब मिलकर मेरे साथ में बहुत ज़्यादा टॉर्चर हो रहा है, मेरे बच्चे को छीनने की साजिश कर रहे हैं, मुझे मेंटली हरेस किया जा रहा है, मुझे डिप्रेशन में डाला है जा रहा है। तो इस चीज़ें जो है प्रीति ने क्लेम किया था। उसके बाद उनके ओल्ड फियांसे ने आके, Ex fiance ने आके जो है यही कहा है कि अगर ये सब चीज़ जो क्लेम कर रही है अगर वो प्रूफ नहीं कर पाती, या तो आप मुझे प्रूफ दो या फिर मैं लीगल एक्शन लूँगा। तो लीगल एक्शन तो देखिए हमें पता है कोई नहीं लेता, ये सब इनके ड्रामे होते हैं। अगर लीगल एक्शन लेते और लीगली ये सब चीज़ें होती तो ये सब चीज़ें वाइट वाइट पर ये लोग इंसाफ मांगने के लिए क्यों आते?
तो या तो आप जो बोल रहे हो उस चीज़ का प्रूफ लाओ प्रीति, या फिर जो वो बोल रहे हैं उन चीज़ को आप ये देखो कि आप अपने लड़ाई झगड़े में बिना मतलब किसी इंसान को मत खींचो, और अगर आप खींच रहे हो तो उस चीज़ का प्रूफ भी अगर आप आप दे सको तो प्रूफ दो, नहीं तो अगर आपके खिलाफ लीगल एक्शन हो गया, किसी की जो इमेज है उसको हरेस करने के लिए, इमेज को ख़राब करने के, तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। तो आज की न्यूज़ यही है कि जो प्रीति के एक्स हैं उन्होंने ये क्लेम किया है कि भाई मेरे ऊपर जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है प्रीति द्वारा जस्ट जो है कंट्रोवर्सी क्रिएट करने के लिए, वो बिल्कुल गलत है। अगर प्रीति ऐसे इल्ज़ाम मेरे ऊपर लगा रही है या तो मुझे उसका सबूत दे या फिर मैं उनके खिलाफ लीगल एक्शन लूँगा। तो आपका क्या कहना है इस बारे में? देखो मुझे जो ऐसा लगता है ये यूट्यूब के फंडे हैं, तो मुझे नहीं लगता कोई भी लीगल एक्शन लिया जाएगा। ये सिर्फ एक तरीका होता है अपना जवाब देने का, अपने आप को सही साबित करने का, और बस और कुछ नहीं है। कोई लीगल एक्शन कोई नहीं लेता, और अगर ले भी लेता तो इनका कुछ ज़्यादा नहीं होता है, तो इसी वजह से लोग दूसरों को डिफेम करने में कभी भी पीछे नहीं हटते। आपका क्या कहना है इस बारे में ज़रूर बताइएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.